हेलो, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हूं चंद्रिका प्रसाद। इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे दोस्तों यूपी टीजीटी के लिए हिस्ट्री का प्रैक्टिस सेट। यह वीडियो दोस्तों यूपी टीजीटी के साथ साथ UP PGT, LT grade, GIC lecturer, NBS, KVS और यूपीएससी की परीक्षा के लिए समान रूप से उपयोगी है। इस प्रैक्टिस सेट में कुल बासठ क्वेश्चन शामिल हैं। यह practice set UP TGT social science 2021 के प्रश्नपत्र की तरह है। इसके प्रश्नों की प्रकृति 2021 में पूछे गए प्रश्नों की प्रकृति पर आधारित है। इसके सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। यह वीडियो आपकी तैयारी में और आपकी सफलता में सहायक सिद्ध होगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं, इमीडिएटली वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा चैनल यूट्यूब के उन बेस्ट चैनलों में से एक है जो केवल UP TGT social science की तैयारी कराता है। दोस्तों, इस प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हस्तकुठार उपकरण निम्नलिखित में से किस विधि का उपकरण था? ऑप्शन में दिया है यूनिफेशियल, बाईफेशियल, दोनों विधियों से या रीचिंग उपकरण। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, बाईफेशियल। यूनिफेशियल का मतलब एक मुंह वाला और बाईफेशियल का मतलब दो मुंह वाला। फेस का मतलब है मुंह, एक धारी या दो धारी। तो हस्त कुठार उपकरण दोस्तों दो मुंह वाला या दो धारी शिल्प उपकरण था। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, रॉबर्ट ब्रूस फूट ने भारत में प्रथम पुरापाषाणिक उपकरण किस स्थान से प्राप्त किया? ऑप्शन में दिया है पल्लवरम, कर्नूल, चित्तूर और नेल्लौर। तो इसका सही उत्तर क्या है? आप जानते ही हैं, ऑप्शन नंबर पहला इसका सही उत्तर है पल्लवरम। रॉबर्ट ब्रूस फूट दोस्तों 1836 में मद्रास के निकट पल्लवरम नामक स्थान से हैंडेक्स यानी कि हस्तकुठार सबसे पहले प्राप्त किया था। उसके बाद उनके एक मित्र थे जो अतिरम्पकम से पूर्व पाषाण काल के उपकरण खोजे। तो आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी धातु सिंधवासियों को ज्ञात नहीं थी? ऑप्शन में दिया है सोना, चांदी, तांबा और लोहा। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, लोहा। सैंधव सभ्यता दोस्तों कांस्य युगीन थी। यहाँ के लोगों को लोहे का ज्ञान नहीं था। यहाँ से तांबा, कांसा, सोना और चांदी आदि धातुएं प्राप्त हुई हैं, लेकिन लोहा नहीं मिला है। भारत में लौह युग की शुरुआत उत्तर वैदिक काल यानी कि लगभग एक हज़ार ईसा पूर्व के आसपास मानी जाती है। सिंधु सभ्यता उसके पहले थी, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु लोथल से विवृत नहीं है, लोथल से नहीं पाया गया है? ऑप्शन में दिया है सोना, चांदी, तांबा और कांसा। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, सोना।
गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के तट पर लोथल स्थित है। लोथल से सोना धातु के बारे में जानकारी के कोई प्रमाण नहीं मिले हैं। इसके अलावा चांदी, तांबा, कांसा आदि के प्रमाण वहाँ पर पाए गए हैं। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, वैदिक काल में किसे अन्य देवताओं और मनुष्यों के मध्य मध्यस्थ वाला देवता माना गया है? ऑप्शन में दिया है अग्नि, इंद्र, वरुण और मित्र। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, अग्नि। ऋग्वेद में दोस्तों इंद्र के बाद सबसे महत्वपूर्ण देवता अग्नि थे। इनके बारे में 200 सूक्त ऋग्वेद में लिखे गए हैं। वैदिक काल में अग्नि देवताओं और मनुष्यों के बीच में मध्यस्थ का कार्य करते थे। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन वैदिक सूर्य देवता नहीं है? ऑप्शन में दिया है सावित्री, विष्णु उरुक्रम, विश्वकर्मा और सविता। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C, Vishwakarma. Savitri, Vishnu Upakarma और सविता वैदिक सूर्य देवता से संबंधित हैं, जबकि विश्वकर्मा बढ़ई यानी कि शिल्पियों का प्रधान होता था। विश्वकर्मा को निर्माण और सृजन का प्रतीक माना जाता है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किसने सुझाव दिया कि संस्कृत, लैटिन तथा ग्रीक एक ही भाषा परिवार से संबंधित हैं? ऑप्शन में दिया है Charles Wilkins, B A Smith, F Max Muller और सर विलियम जोन्स। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number D, sir William Jones. सत्रह सौ छियासी में सबसे पहले दोस्तों विलियम जोन्स ने एक व्याख्यान में यह कहा था कि संस्कृत, लैटिन और ग्रीक एक ही भाषा परिवार से संबंधित हैं। तो आप इसको याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नारायण के साथ विष्णु के तादात्म्य का प्राचीनतम उल्लेख प्राप्त होता है इनमें से किससे? ऑप्शन में दिया है तैतरीय अरण्यक से, महाभारत से, पतंजलि के महाभाष्य से या बौधायन धर्म सूत्र से। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, तैतरीय आरण्यक से। महाभारत, पतंजलि के महाभाष्य और बौधायन सूत्र में इन सभी में दोस्तों नारायण के साथ विष्णु के तादात्म्य का उल्लेख मिलता है, लेकिन सबसे प्राचीनतम उल्लेख तैतरीय अरण्यक से मिलता है। आप इसको याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर पहला ही इसका सही उत्तर है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे बौद्ध परंपरा का भावी बुद्ध कहा गया है? ऑप्शन में दिया है मैत्रेय, अवलोकितेश्वर, वज्रपाणि और मंजुश्री। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, मैत्रेय। मैत्रेय को दोस्तों बौद्ध परंपरा में भावी बुद्ध कहा गया है, जबकि अवलोकितेश्वर प्रधान बोधिसत्व हैं। तो आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रारंभिक बौद्ध धर्म में स्त्रियों की स्थिति की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा अथवा कौन से सही है या हैं? इसमें दिया है पहला, स्त्रियों के लिए निर्वाण प्राप्ति संभव। दूसरा है भिक्षुणियों के लिए पृथक मठ का निर्माण। फिर आगे लिखा है नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर चुनिए। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? देखिए, बुद्ध ने भिक्षुणी संघ की स्थापना वैशाली में की थी। संघ में प्रवेश पाने वाली प्रथम महिला प्रजापति गौतमी उनकी मौसी थी। भिक्षुणियों के आचरण संबंधी कठोर नियम बनाए गए और भिक्षुणी संघ को भिक्षुओं के एक अधीनस्थ संस्था के रूप में ढालने के लिए उन्हें आठ शर्तों के साथ लागू किया गया। इस प्रकार प्रारंभिक बौद्ध धर्म में स्त्रियों को निर्वाण प्राप्ति के लिए संभव माना गया और उनके लिए पृथक मठ की स्थापना की गई। इस प्रकार दोनों कथन सत्य हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों। प्रारंभिक बौद्ध धर्म में स्त्रियों के लिए निर्वाण प्राप्ति संभव थी और भिक्षुणियों के लिए पृथक मठ का निर्माण किया गया था। ये दोनों ही बात सही है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भगवान बुद्ध के द्वारा बताए गए मध्यम मार्ग का क्या अभिप्राय है? ऑप्शन में दिया है पहला, दुख और सुख के बीच का मार्ग। दूसरा है आत्मा परमात्मा के बीच का मार्ग। तीसरा है स्वर्ग प्राप्ति का मार्ग और चौथा है ना अधिक काम भोग और ना अधिक काया क्लेश। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ना अधिक काम भोग और ना अधिक काया क्लेश। महात्मा बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग के द्वारा अधिक सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करना और काया क्लेश में संलिप्त रहना वर्जित किया है। बुद्ध ने इस संबंध में मध्यम प्रतिपदा यानी कि मध्यम मार्ग अपनाया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पिपराहवा जिसका समीकरण कपिल वस्तु से किया जा रहा है, उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? ऑप्शन में दिया है बस्ती, बहराइच, सिद्धार्थनगर और संत कबीर नगर। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है दोस्तों।
सिद्धार्थनगर। पिपराहवा का समीकरण प्राचीन कपिलवस्तु से किया जा रहा है, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर जिले में स्थित है। सिद्धार्थनगर पहले बस्ती जिले में ही पड़ता था, लेकिन इसको काट करके एक अलग जिला बना दिया गया है सिद्धार्थनगर के नाम से ही। तो आप इसको याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में सौराष्ट्र का प्रांतीय गवर्नर था? ऑप्शन में दिया है तुषास्फ, पुष्यगुप्त, बिंदुसार और राधागुप्त। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B Pushyagupta. Chandragupta Maurya के काल में दोस्तों सौराष्ट्र का प्रांतीय गवर्नर पुष्यगुप्त था और अशोक के काल में तुषास्फ था। सुदर्शन झील गिरनार गुजरात में जो स्थित है, इसका निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य के निर्देशन में उसके राज्यपाल पुष्यगुप्त ने ही करवाया था। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का निम्नलिखित कौन वर्तमान प्रांत मौर्य साम्राज्य का अंग नहीं था? ऑप्शन में दिया है केरल, तमिलनाडु, ए और बी तथा कश्मीर। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, ए और बी। राजतरंगिणी से यह जानकारी प्राप्त होती है कि कश्मीर मौर्य साम्राज्य का अंग था, जहां पर अशोक ने श्रीनगर नामक एक नगर बसाया। अशोक के दूसरे शिलालेख से यह ज्ञात होता है कि चोल, चेर, पांड्य और सतीपुत्र उसके राज्य क्षेत्र से बाहर थे। तो वर्तमान प्रांत दोस्तों केरल और तमिलनाडु मौर्य साम्राज्य का अंग नहीं था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंचल चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में शामिल नहीं था? ऑप्शन में दिया है अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, तमिलनाडु और बंगाल। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु। राजनीतिक तौर पर संपूर्ण भारत का एकीकरण चंद्रगुप्त मौर्य के नेतृत्व में संभव हो सका। प्रारंभिक विजयों के परिणाम स्वरूप चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य ब्यास नदी से लेकर सिंधु नदी तक के प्रदेश तक हो गया था। रुद्रदामन के अभिलेख से पश्चिम भारत पर उसके अधिकार की पुष्टि होती है। जैन ग्रंथों से ज्ञात होता है कि सौराष्ट्र के साथ अवंती भी चंद्रगुप्त मौर्य के अधिकार में था। उसकी मृत्यु के समय उसके साम्राज्य का फैलाव पश्चिम में हिंदू कुश पर्वत और पूरब में बंगाल की खाड़ी तक और उत्तर में हिमालय से लेकर मैसूर तक था।
लेकिन तमिलनाडु चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में शामिल नहीं था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्य शासन प्रबंध के अंतर्गत राजस्व व्यवस्था की देखरेख करने वाले अधिकारी का नाम क्या था? ऑप्शन में दिया है समाहर्ता, अर्थाध्यक्ष, सन्निधाता या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, समाहर्ता। समाहर्ता के बारे में परीक्षाओं में बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, आप इसको याद रखेंगे। राजस्व विभाग का प्रमुख अधिकारी समाहर्ता होता था। इसका मुख्य काम था राजस्व एकत्रित करना, आय और व्यय का विवरण रखना और वार्षिक बजट तैयार करना। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गुप्त वंश के शासनकाल में कौन सा स्थान कला का मुख्य केंद्र था? ऑप्शन में दिया है सारनाथ, अमरावती, एलोरा और सांची। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, सारनाथ। इस काल में बौद्ध कला का मुख्य केंद्र मथुरा, सारनाथ और नालंदा थे। इनमें से सारनाथ सबसे महत्वपूर्ण केंद्र था। सारनाथ का धमेक स्तूप बुद्ध की विभिन्न मुद्राओं में निर्मित मूर्तियां मूर्तिकला का उत्कृष्ट उदाहरण प्रस्तुत करती हैं। बिना किसी चबूतरे के समतल धरातल पर निर्मित धमेक स्तूप 128 फीट ऊंचा है। सारनाथ की बुद्ध मूर्ति अत्यंत आकर्षक है। यह धर्मचक्र प्रवर्तन की मुद्रा में है। तो आप इसको याद रखेंगे दोस्तों, गुप्त काल में कला का सबसे मुख्य केंद्र सारनाथ था। फिर अगला क्वेश्चन है, बृहत संहिता की रचना किसने की थी? ऑप्शन में दिया है कालिदास, कल्हण, आर्यभट्ट और वाराह मिहिर। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, वाराह मिहिर। गुप्तकालीन प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य वाराह मिहिर ने दोस्तों बृहत संहिता की रचना की है। इसके अलावा इन्होंने बृहत जातक और लघु जातक नामक रचनाएं भी लिखी हैं। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, देवगढ़ के मंदिर के देवगढ़ के मंदिर में कितने द्वार शाख हैं? ऑप्शन में दिया है पाँच, सात, तीन और दो। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, पाँच। देवगढ़ के मंदिर में दोस्तों पांच द्वार शाख हैं। यह उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में स्थित है। यह मंदिर भगवान विष्णु के लिए समर्पित है। यहाँ पर अन्य मंदिरों की छतें सपाट हैं, वहीं पर यह मंदिर शिखर मंदिर का प्रथम उदाहरण है। तो आप इसको याद रखेंगे, देवगढ़ का दशावतार मंदिर, इसमें पांच द्वार शाख हैं।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, देवगढ़ के दशावतार मंदिर का द्वार किस दिशा में है? ऑप्शन में दिया है उत्तर, दक्षिण, पूरब और पश्चिम। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, पश्चिम। देवगढ़ के दशावतार मंदिर का द्वार दोस्तों पश्चिम दिशा में है। यह उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में स्थित है। यह गुप्त काल के उत्कृष्ट वास्तु का नमूना है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सल्तनत काल में दारुल शफा क्या होता था? ऑप्शन में दिया है एक चिकित्सालय, शाही शिविर, घुड़सवारी के अभ्यास हेतु खुला क्षेत्र और सेना परेड के लिए खुला क्षेत्र। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, एक चिकित्सालय। रोगियों के इलाज के लिए दोस्तों फिरोज शाह तुगलक ने सल्तनत काल में एक खैराती दवाखाना की स्थापना किया था, जिसका नाम था दारुल शफा। यहाँ रोगियों को निःशुल्क इलाज, चिकित्सा और भोजन की व्यवस्था की गई थी। तो आप इसको याद रखेंगे, सल्तनत काल में दारुल शफा एक चिकित्सालय था। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सल्तनत काल में दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने वाला अकेला भारतीय मुसलमान कौन था? ऑप्शन में दिया है नसीरुद्दीन खुसरो शाह, मुबारक खिलजी, रेहान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, नसीरुद्दीन खुसरो शाह। खुसरो शाह दोस्तों हिंदू धर्म से परिवर्तित मुस्लिम था और उसे गुजराती हिंदू सैनिकों का समर्थन प्राप्त था। उसने बचपन से ही मुस्लिम धर्म अपना लिया था। उसने अपने नाम का खुतबा पढ़वाया और पैगंबर का सेनापति की उपाधि ग्रहण की। तो इस प्रकार दोस्तों खुसरो शाह दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठने वाला पहला भारतीय मुसलमान था। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, दीवाने मुस्तक राज विभाग की स्थापना की गई थी, किसके लिए की गई थी इनमें से बताना है। ऑप्शन में दिया है पहला कृषि विभाग में सुधार करने के लिए, दूसरा जागीरदारों की शक्तियों को कुचलने के लिए, तीसरा है डाक व्यवस्था में सुधार के लिए और चौथा है बकाया लगान की वसूली के लिए। तो इसका सही उत्तर क्या है? मुस्तक राज विभाग की स्थापना क्यों की गई थी? तो यह की गई थी दोस्तों बकाया लगान की वसूली के लिए। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अलाउद्दीन खिलजी ने दोस्तों दीवान मुस्तक राज की स्थापना की थी। अलाउद्दीन खिलजी ने दोस्तों दीवान मुस्तक राज विभाग की स्थापना करके परंपरागत लगान अधिकारियों जैसे कि खुद, मुकद्दम और चौधरी से लगान वसूलने वाले अधिकार छीन लिए। अलाउद्दीन खिलजी के समय से बकाया लगान की वसूली दीवान मुस्तक राज विभाग करने लगी।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अक्ता वह भूमि होती थी जिसकी आय से क्या होता था? अक्ता वह भूमि थी जिसकी आय पर सैन्य प्रशासन का नियंत्रण था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अक्ता भूमि का वह खंड होता था जिससे प्राप्त होने वाला राजस्व सैनिकों के वेतन के बदले उन्हें प्राप्त होता था। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय का अंत हुआ क्योंकि ऑप्शन में दिया है पहला, राज्य संरक्षण नहीं दिया गया था, दूसरा है वहाँ विद्वान उदासीन रहे, तीसरा है भारत में बौद्ध धर्म विलीन हो गया और चौथा है विद्वान आपस में अर्थहीन वाद विवाद में उलझे रहे। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, राज्य संरक्षण नहीं दिया गया। नालंदा विश्वविद्यालय को दोस्तों राज्य का संरक्षण प्राप्त नहीं हुआ, इसलिए उसका पतन हो गया। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस सूफी संत ने भारत को धरती का स्वर्ग कहा था? ऑप्शन में दिया है शेख निजामुद्दीन औलिया, अमीर खुर्द, बाबा फरीद या अमीर खुसरो। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है दोस्तों, अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने भारत को धरती का स्वर्ग कहा है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में फिरोज शाह तुगलक की नहर योजना का विस्तृत विवरण मिलता है? ऑप्शन में दिया है तारीख ए फिरोज शाही, तारीख ए मुबारक शाही, फुतुहात ए फिरोज शाही या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, तारीख ए फिरोज शाही। शम्स ए सिराज ने दोस्तों तारीख ए फिरोज शाही की रचना की है। इस पुस्तक में फिरोज शाह तुगलक की नहर योजना का विस्तृत विवरण मिलता है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, समरकंद के मोहम्मद नादिर और मोहम्मद मुराद किसके शासनकाल में भारत आने वाले अंतिम कलाकार थे? ऑप्शन में दिया है अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, जहांगीर। जहांगीर के समय में मुगल चित्रकला अपने विकास की चरम सीमा पर पहुंच गई। जहांगीर चित्रकला का पारखी था। समरकंद के मोहम्मद नादिर और मोहम्मद मुराद चित्रकार थे। ये लोग उसके शासनकाल में आने वाले भारत में अंतिम कलाकार थे। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, 1601 में खान देश पर अकबर की विजय की स्मृति चिन्ह के रूप में कौन सा स्मारक था? ऑप्शन में दिया है जामा मस्जिद, इबादत खाना, बुलंद दरवाज़ा और बीबी खानम का मकबरा। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, बुलंद दरवाज़ा। अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर में गुजरात की विजय की थी। अकबर ने गुजरात विजय की याद में बुलंद दरवाज़ा बनवाया था, लेकिन 1601 में खान देश की विजय पर बुलंद दरवाजे की ऊंचाई उसने बढ़वा दी थी। तो गुजरात विजय और खान देश दोनों विजय की स्मृति में बुलंद दरवाज़ा माना जाता है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, बुलंद दरवाज़ा अकबर की किन विजय के उपलक्ष्य में बनवाया गया था? ऑप्शन में दिया है राजपूत, मारवाड़, गुजरात और दक्कन। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन के हिसाब से इस तरह के क्वेश्चन का उत्तर आप लगाएंगे। इसका सही उत्तर है दोस्तों गुजरात, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। फिर अगला क्वेश्चन है, मिर्जा राजा की मुगल पदवी किसे प्रदान की गई थी? ऑप्शन में दिया है जय सिंह, भारमल, जसवंत और राम सिंह। तो आप जानते ही हैं इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला जय सिंह है। राणा जय सिंह को मिर्जा राजा की मुगल पदवी प्रदान की गई थी। वह मुगल साम्राज्य के एक वरिष्ठ जनरल और अम्बेर साम्राज्य के शासक थे। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, राजपूत मनसबदारों की संख्या किस मुगल बादशाह के राज्यकाल में सर्वाधिक थी? ऑप्शन में दिया है औरंगजेब, जहांगीर, शाहजहां और अकबर। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला औरंगजेब। मुगल बादशाह औरंगजेब के शासनकाल में दोस्तों हिंदू यानी कि राजपूत मनसबदारों की संख्या सबसे अधिक थी, तैंतीस परसेंट थी। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, अकबर के शासनकाल में उपज का कितना प्रतिशत भू राजस्व के रूप में किसानों से लिया जाता था? अकबर के शासनकाल में दोस्तों भू राजस्व की दर एक तिहाई थी, यानी कि तैंतीस सही एक बटे तीन। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। अकबर के शासनकाल में भू राजस्व की दर एक तिहाई थी, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, अकबरनामा किस भाषा में लिखा गया है? तो यह लिखा गया है दोस्तों फारसी में। ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही है, फारसी। अकबरनामा अबुल फजल ने फारसी भाषा में लिखा है। इसके तीन भाग हैं और इसके लास्ट वाले यानी कि तीसरे भाग को आईने अकबरी के नाम से जाना जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नील विद्रोह कब आरंभ हुआ था? ऑप्शन में दिया है अठारह सौ उनसठ, अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ छियासी और उन्नीस सौ एक। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों अठारह सौ उनसठ, ऑप्शन नंबर पहला। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद दोस्तों बंगाल में तुरंत नील विद्रोह प्रारंभ हो गया। नील उत्पादन के दो भूतपूर्व कर्मचारियों दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास ने नील विद्रोह का नेतृत्व किया था।
कारण यह था कि बंगाल के काश्तकार अपने खेतों में चावल की खेती करना चाहते थे, लेकिन यूरोपीय नील बागान के मालिक उनको नील की खेती करने के लिए विवश करते थे। नील की खेती से इनकार करने वालों किसानों को नील बागान मालिकों के दमन चक्र का सामना करना पड़ा। उत्पीड़ित किसानों ने दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास के नेतृत्व में नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ में प्रारंभ किया था। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे अस्थायी बंदोबस्त के जनक के रूप में जाना जाता है? तो यह जाना जाता है दोस्तों फिलिप फ्रांसिस को। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है, फिलिप फ्रांसिस। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में स्थापित नहीं किया गया था? ऑप्शन में दिया है कलकत्ता, बम्बई, इलाहाबाद और मद्रास। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, इलाहाबाद। अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच को आधार बनाकर लंदन विश्वविद्यालय के समान ब्रिटिश भारत में तीन विश्वविद्यालय मद्रास, कलकत्ता और बम्बई में अठारह सौ सत्तावन में बनवाए गए, इलाहाबाद में नहीं बनवाए गए थे। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में श्रीमती सरोजिनी नायडू किसके द्वारा नामित सदस्य के रूप में हिस्सा लिया था? ऑप्शन में दिया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारत सरकार, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग और हिंदू समुदाय। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, भारत सरकार। सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस से एक दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस तक दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था। श्रीमती सरोजिनी नायडू और बेगम शाह नवाज भारत सरकार की ओर से नामित अतिरिक्त सदस्य के रूप में हिस्सा लिया था। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बढ़ते क्रम में सत्य है? ऑप्शन में दिया है पहला लखनऊ समझौता, चंपारण सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो यही विकल्प दोस्तों इसका सही है, यही बढ़ते क्रम में सही है। लखनऊ समझौता उन्नीस सौ सोलह में, चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह में, असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस में और सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस में हुआ था। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसको भगत सिंह के साथ फांसी नहीं दी गई थी? ऑप्शन में दिया है जतिन दास, राजगुरु, सुखदेव या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही उत्तर है दोस्तों, जतिन दास।
लाहौर षड्यंत्र केस के अंतर्गत गिरफ्तार जतिन दास ने जेल में राजनीतिक बंदी का दर्जा प्राप्त करने के बाद भूख हड़ताल की थी। तिरसठ दिन के बाद उनकी उन्नीस सौ उनतीस में ही मृत्यु हो गई थी। तेईस दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस को सुखदेव, भगत सिंह और राजगुरु को फांसी की सजा दी गई थी। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है। फिर अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान का विचार किसके द्वारा प्रशस्त किया गया? ऑप्शन में दिया है मोहम्मद इकबाल द्वारा, जिन्ना द्वारा, लियाकत अली द्वारा या शौकत अली द्वारा। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, मोहम्मद इकबाल के द्वारा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शिवाजी ने मुगलों को किस युद्ध में हराया था? तो यह हराया था दोस्तों सलहार के युद्ध में। ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर सी। सोलह सौ उनसठ में दोस्तों शिवाजी ने सलहार के युद्ध में मुगलों को हराया था। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, वह फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वह मराठा राजनीतिज्ञ जिनकी मृत्यु के साथ मराठा सरकार की बुद्धि और संयम भी चले गए, वे इनमें से कौन थे? ऑप्शन में दिया है मल्हार राव होलकर, नाना फडणवीस, महादजी सिंधिया और दादाजी कोंडदेव। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B, Nana Phadnavis. Nana Phadnavis एक प्रमुख मराठा नेता थे। इन्होंने पानीपत के तीसरे युद्ध में भाग लिया था। पानीपत के तीसरे युद्ध में सभी मराठा सैनिक मार दिए गए थे, लेकिन नाना फडणवीस किसी तरह से बच निकले थे। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, ना तो भारत के भूतकाल पर आंखें मूंद कर निर्भर रहा जाए और ना ही पश्चिम का अंधा अनुकरण किया जाए। विवेक बुद्धि का सहारा लेकर नए भारत को सर्वोच्च प्राच्य और पाश्चात्य विचारों को प्राप्त कर सजोए रखना चाहिए। यह विचार किसने रखे थे? ऑप्शन में दिया है राजा राम मोहन राय, सर सैयद अहमद खान, जवाहरलाल नेहरू और हेनरी विवियन डेरोजियो। तो ये विचार हैं दोस्तों राजा राम मोहन राय के। ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मिरात उल अखबार किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो आप जानते ही हैं राजा राम मोहन राय के द्वारा मिरात उल अखबार स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है। 1822 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। फिर अगला क्वेश्चन है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कहाँ हुई थी? तो इसकी स्थापना दोस्तों हुई थी न्यूयॉर्क में, लेकिन इसका मुख्यालय बनाया गया था मद्रास के अडयार में। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 1906 में बम्बई में किसने डिप्रेस्ड क्लास मिशन सोसाइटी की स्थापना की थी? ऑप्शन में दिया है बी आर अंबेडकर, ज्योतिबा फूले, गोपाल कृष्ण गोखले और बी आर शिंदे। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number D, B R Shinde. B R Shinde यानी कि विट्ठल रामजी शिंदे। इन्होंने दोस्तों 1906 में बम्बई में डिप्रेस्ड क्लास मिशन सोसाइटी की स्थापना की थी। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सूची एक का मिलान सूची दो से कराना है। सूची एक में दिया गया है दयानंद सरस्वती, खान अब्दुल गफ्फार खान, राजा राम मोहन राय और देवेंद्र नाथ टैगोर। और सूची दो में दिया है खुदाई खिदमतगार, तत्वबोधिनी सभा, आर्य समाज और ब्रह्म समाज। तो पहला है दोस्तों इसमें से दयानंद सरस्वती, इन्होंने स्थापित किया था दोस्तों आर्य समाज। दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। खान अब्दुल गफ्फार खान ने खुदाई खिदमतगार बनवाया था। राजा राम मोहन राय संबंधित हैं ब्रह्म समाज से, इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। और देवेंद्र नाथ टैगोर संबंधित हैं तत्वबोधिनी सभा से। तो इसका सुमेलन आप इस प्रकार से कर सकते हैं। आप इसको याद रखेंगे, याद तो होगा ही, आसान है। फिर अगला क्वेश्चन है, सूची एक का मिलान सूची दो से कराना है। सूची एक में दिया है सत्य शोधक समाज, आर्य समाज, सरीन सभा और श्री नारायण धर्म परिपालन सभा। और दूसरी सूची में वह क्षेत्र दिया गया है जहां पर इसकी स्थापना हुई थी। तो पहला इसमें है दोस्तों सत्य शोधक समाज। ज्योतिबा राव फुले दोस्तों महाराष्ट्र के थे, वहीं पर सत्य शोधक समाज की स्थापना हुई थी। तो पहले का हो जाएगा दूसरा, सत्य शोधक समाज महाराष्ट्र। आर्य समाज, आर्य समाज है दोस्तों उत्तरी भारत रहेगा। शरीर सभा दोस्तों पंजाब से संबंधित है और श्री नारायण धर्म परिपालन सभा संबंधित है केरल से। आप इसका सुमेलन इस प्रकार से कर सकते हैं और इसको याद रख सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन दोस्तों, पंजाब हिंदू सभा की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन में दिया है U N Mukherjee, Lalchand, A और बी दोनों और अजीत सिंह। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। ए और बी दोनों ने मिलकर, यानी कि यू एन मुखर्जी और लालचंद ने मिलकर के पंजाब हिंदू सभा की स्थापना 1909 में की थी। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को उनके सही काल क्रमानुसार व्यवस्थित करते हुए नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। कूट किधर है?
इसमें दिया है दोस्तों दक्कन अशांति, पवाना विद्रोह, नील विद्रोह और तमिलनाडु के पोलिगारों का विद्रोह। तो इसमें पहले दिया है दोस्तों दक्कन अशांति। दक्कन अशांति हुई थी दोस्तों 1875 में। 1875 में दक्कन अशांति। पवाना विद्रोह हुआ था दोस्तों 1873 से 76 के बीच, 1873। और नील विद्रोह दोस्तों बंगाल में अठारह सौ उनसठ साठ में हुआ था, अठारह सौ उनसठ साठ में। तमिलनाडु के पोलिगारों का विद्रोह दोस्तों 1799 से 1801 तक हुआ था, 1799 1801। सही कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है दोस्तों। तो इसमें सबसे पहले हो जाएगा तमिलनाडु के पोलगारों का विद्रोह, उसके बाद दूसरे पर आ जाएगा नील विद्रोह, उसके बाद तीसरे पर पवाना विद्रोह और अंत में हो जाएगा दक्कन अशांति। तो डी, सी, बी और ए, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन दोस्तों, फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, खिलाफत आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? ऑप्शन में दिया है मोहम्मद अली ने, शौकत अली ने, हसरत मोहानी ने या ए और बी दोनों ने। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों ने, यानी कि मोहम्मद अली ने और शौकत अली दोनों लोगों ने। खिलाफत आंदोलन के लिए दोस्तों एक कमेटी बनाई गई थी, लेकिन इसका मुख्य स्रोत अली बंधुओं यानी कि शौकत अली और मोहम्मद अली को दिया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, 1916 में स्थापित इंडियन होम रूल लीग के प्रथम अध्यक्ष निम्न में से कौन था? ऑप्शन में दिया है Annie Besant, B G Tilak, Joseph Baptista और एन सी केलकर। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C, Joseph Baptista. आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? ऑप्शन में दिया है वैशाली में, श्रावस्ती में, कौशाम्बी में या राजगृह में। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी में, वैशाली में। बुद्ध ने अपने जीवन का सर्वाधिक उपदेश कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिया था। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में पाँच ब्राह्मणों को दिया था, जिसको बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। तो आप इसको याद रखेंगे।
सबसे ज़्यादा उपदेश श्रावस्ती में दिए थे। फिर अगला क्वेश्चन है, पहला गुप्त शासक जिसने सिक्के जारी करवाए थे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पहला गुप्त शासक जिसने सिक्के जारी किए थे वह इनमें से कौन था? ऑप्शन में दिया है श्री गुप्त था, चंद्रगुप्त प्रथम था, समुद्रगुप्त था या चंद्रगुप्त द्वितीय था। तो कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम था। ऑप्शन नंबर बी वाला इसका सही उत्तर है। घटोत्कच के उत्तराधिकारी के रूप में चंद्रगुप्त प्रथम सिंहासन पर बैठा। इसने उस समय के प्रसिद्ध लिच्छवी कुल की कन्या कुमार देवी से विवाह किया और महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। चंद्रगुप्त प्रथम ने एक संवत गुप्त संवत के नाम से प्रारंभ किया था तीन सौ उन्नीस ईस्वी में, और उसी समय रजत यानी कि चांदी की मुद्राओं का प्रचलन करवाया था। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक राजनीतिक विचार की शुरुआत की थी, वह कौन था? ऑप्शन में दिया है वैराज्य, स्वराज्य, द्विराज्य या अधिराज्य। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, स्वराज्य। स्वामी दयानंद सरस्वती ने दोस्तों स्वराज्य नामक एक राजनीतिक विचार की शुरुआत की थी और भारत भारतीयों के लिए है यह नारा लगाया था। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन में वही है कि भारत भारतीयों के लिए है किसने कहा था? तो यह कहा था दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती ने। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन दोस्तों, उन्नीस सौ उनतीस में शारदा अधिनियम के द्वारा लड़कियों के विवाह की आयु निर्धारित की गई थी, इनमें से कितनी? ऑप्शन में दिया है चौदह वर्ष, सोलह वर्ष, अठारह वर्ष या बारह वर्ष। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, चौदह वर्ष। अजमेर के निवासी और प्रसिद्ध शिक्षाविद हरबिलास शारदा के प्रयासों से दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निषेध कानून बना। उन्हीं के नाम पर इसको शारदा अधिनियम या शारदा एक्ट के नाम से जाना जाता है। इस अधिनियम के माध्यम से लड़कियों की विवाह की न्यूनतम आयु चौदह वर्ष और लड़कों के लिए अट्ठारह वर्ष निर्धारित की गई। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने आगरा की स्थापना की थी? ऑप्शन में दिया है बलबन, बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी और फिरोज तुगलक। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C, C for Sikandar Lodi. Sikandar Lodi ने दोस्तों 1504 ईस्वी में आगरा की स्थापना की थी। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना करने वाले बुद्धिजीवी कौन थे? तो आप जानते ही हैं, स्वामी विवेकानंद थे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना दोस्तों अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में स्वामी विवेकानंद ने किया था। कलकत्ता के बेलूर और अल्मोड़ा के मायावती नामक स्थान पर इसका मुख्यालय भी खुलवाया। तो आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इकसठ, बंगाल के मुस्लिम पुनर्जागरण के पिता कहे जाने वाले मुस्लिम विद्वान कौन थे? ऑप्शन में दिया है सर सैयद अहमद खां, अब्दुल लतीफ़, मिर्जा गुलाम अहमद या आगा खां तृतीय। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B Abdul Latif. Bengal के मुस्लिम पुनर्जागरण का पिता दोस्तों अब्दुल लतीफ़ को कहा जाता है। इन्होंने कलकत्ता में अठारह में मोहम्मद लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना करवाई थी। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बासठ है, उन्नीस सौ सात के द्वितीय इंटरनेशनल की स्टुटगार्ट कांग्रेस में स्वतंत्र भारत का झंडा किसने फहराया था? तो यह फहराया था दोस्तों मैडम कामा ने। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। आप इसको याद रखेंगे। इसी क्वेश्चन के साथ दोस्तों हमारी यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।